स्वागत है आपका Today Current Affairs में शुरू करते हैं आज का प्रश्न भारत में राश्ट्रिय अंतरिक्ष दिवस कब मनाया जाता है A. 4 अक्टूबर B. 15 सितंबर C. 23 अगस्त D. 20 जुलाई Answer C. 23 अगस्त Explanation अंतरिक्ष अंवेशन में उलेकनिय उपलब्धियों विशेश रूप से भारत की प्रगती को उजागर करने के लिए 23 अगस्त को राश्ट्री अंतरिक्ष दिवस मनाया जाता है 23 अगस्त 2023 को चंद्रमा के दक्षनी धुबियक शेत्र पर चंद्रायान तीन मिशन की सफल लेंडिंग के बाद प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी द्वारा इस दिन की आधिकारिक होशना की गई थी अगला प्राश्ट महराश्ट्रा के पहले सोलर विलेज का उध्धाटन किस राज्य में किया गया A. सतारा B. कोलहापो C. सोलापो D. सांग्री A. सतारा महराश्ट्रा के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने राज्य में पहले सोलर विलेज का उध्धाटन किया सतारा जिले के पाटन तालुका में मन्याचिवानी गाव महराश्ट्रा का पहला सौल गाव बन गया है महराश्ट्रा राज्य विद्यूत वित्रन कम्पनी MECDCL ने प्रत्येक जिले के दो गाहों को सौप्रतिशत सौर उर्जा संचालित बिजली प्रदान करने की महत्वाकांची योजना की घोशना की है अगला प्राश्ट C8 Cricket Rating Awards 2023 में पुरुष अंतरराश्ट्रिय Cricketer of the Year का पुरस्कार किसे मिला ए यशस्वी जैस्वाल बी रोहित शर्मा सी विरात कोहली डी केल राहुल आंसर बी रोहित शर्मा एक्स्प्लिनेशन भारतिय पुरुष क्रिकेट टीम के कप्तान रोहित शर्मा को 21 अगस्ट 2024 को मुंबई में आयोजित एक समारोह में 26 में C8 वर्ष 2023 का अंतरराश्ट्रिय क्रिकेटर पुरस्कार से सम्मानित किया गया C8 क्रिकेट पुरसकार भारत में क्रिकेट के सबसे प्रतिश्थित पुरसकारों में से एक माना जाता है ये पुरसकार दुनिया भर के क्रिकेटरों के असाधारन प्रदर्शन का सम्मान करता है C8 Cricket पुरसकार 1995-96 में शुरू किया गया था और यह R.P. गोयन का सम्मूह की कंपणी C8 Tires द्वारा प्रायोजित है अगला प्राश्ण वैज्यानिकों ने पहली बार किस ग्रह पर तरल पानी की खोच की A. शुक्त B. ग्रहसपती C. शनी D. मंगल Answer D. मंगल Explanation वैज्यानिकों ने पहली बार मंगल ग्रह पर तरल पानी की खोच की है एक नए अध्ययन के अनुसार मंगल ग्रह की चटानी बाहरी परत के अंदर तरल पानी के महसागर हो सकते हैं मंगल ग्रह की मध्य परत में तरल पानी अध्ययन Proceedings of the National Academy of Sciences PNAS पत्रिका में प्रकाशित हुआ था ये परत मंगल ग्रह की परत में लगभग 10 से 20 किलोमीटर की गहराई पर स्थित है अगला प्राश कौन से प्रसित संगीतकार और पार्शब गाईका को 28 सितंबर को मध्य प्रदेश सरकार की ओर से राष्ट्रिय लता मंगेश कर पुरसकार मिलेगा A. शंकर महादेवन और अलका यागमे B. अनुमलिक और सुनेदी चोहान C. उत्तम सिंग और केस चित्रा D. एयार रह्मान और शेया घोशाल C. उत्तम सिंग और केस चित्रा Explanation मध्य प्रदेश सरकार 28 सितंबर को यहाँ एक समारोह में सुप्रसित संगीतकार उत्तम सिंग और पार्शब गाईका केस चित्रा को राष्ट्रिय लता मंगेश कर पुरसकार प्रदान करेगी जाइका